असलाम अलेकुम कैसे आप सब उमीद करती हूँ खेरियत से होंगे ठिक ठाक होंगे आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि only 50 रुपे में सिर्फ 50 रुपे में हम पारलर जैसा फेशल कैसे करें तो फेशल करने के लिए यहां मैंने आप गुड़नेस का लवेंडर रिफ्रेशि करता है विटैमिन सी कंते सीन में करने मेंहें काफ़ी मदद करता है और हम ऑसकी स्केстраut काना ग्राम हमें सीन मिल जाती है और इसके direction दिये गए हैं कैसे हमें इसे use करना है step 1,2,3,4,5,5 step है हमें कितने देर करना है कैसे use करना है इस पे सारे directions दिये गए है और इसकी बहुत सारी varieties हमें मिल जाती है जैसे की golden, diamond, dragon fruit, charcoal, cucumber वगेरा बहुत सारी varieties हमें इसे देखने की मिल जाती है बहुत सारे flower and fruits की varieties है आप अपना कोई भी मन पसंद varieties चूज कर सकते हैं और इसकी खास बात यह है कि हम इसे दो बार use कर सकते हैं वन फेशल किट को हम दो बार use कर सकते हैं या दो लोग use कर सकते हैं इसका first step cleanser होता है second step scrub होता है third step cream and fourth step mud marks and five step moisturizer इसे हमें अच्छे से अपने face पर apply करना है और इसकी मैंने तीन फेशल किट बंगाई है यह pack of three है मेरे पास तो pack of one निकाल देती हूं मैं और इसकी बता देती हूं इसकी क्रीम की quantity हमें अच्छी खासी मिल जाती है बाके facial kit से जैके हम इसकी सारी क्रीम को दो बार आराम से यूज कर सकते हैं तो और इसकी price की बात करें तो इसकी सारे varieties हमें कम से कम 150 रुपीज में मिल जाती है लेकिन हमें discount में 100 तक हमें हर facial kit हर वेराइटिस की 100 रुपीज तक हमें मिल जाती है तो इसकी खास बात यह तो हम usus step करेंगे पहले करींजर के er हम लगाणा है फेसपर और अपने फेस की क्लिंजिंग करनी अच्छे से अधिर हमें जेल में मिल जाता है इसे जेल समय यह जेल reach gleich करनी है और यह,, एक स्किन पर वगएरा होगे धर्ट हुद्ग होगी वह यलो में ब्लैक ब्लैक करके हमारी स्किन से छूटेंगे लगा में कर फीज के नितने करनी है ओक इसके बादお願い अपना फेस वाश कर लेना है Mr. Gold applied is scrubbing करनी है मैं अपने फेज की कम से कम फाइं मिनट तक हमें अपने फेज की स्क्रबिंग करनी है जदा से जदा अगर करनी है आपको तो आप 10 मिनट कर ले इसका प्रेक्जर की बात तो इसका प्रेक्जर काफी ठीक है हमने एक बोल में पानी लेना है थोड़ा थोड़ करते रहनी एक हैस अरे से स्क्ररबिंग करने से यह होता है कि हमारे दूर्ध दूल वगएरा निकल जाते हैं और रबंच स्कीन स्मूथ हो जाती है शाइनी हो जाती है और सिल्की सी स्कीन लगती है हमारी इसे हमें 5 मिनट तक करना है उसके बाद अपना फेस अच्छे से वाश कर लेना है अब धर्ड स्टेप है क्रीम क्रीम का टेक्चर भी काफी ठीक है अब इस क्रीम को हमें 12-15 मिनट तक अपने फेस पर करना है मसाज करनी है 12-15 मिनट तक हम अपने फेस पर मसाज करेंगे जब तक ये क्रीम पूरी ऑब्जॉव नहीं हो जाती हमारी स्कीन में पूरी स्कीन में ये क्रीम हमारे ऑब्जॉव होना चाहिए बाके एक्स्ट्र जो रहेगा उसे हमें साफ कर देना है क्लीन कर देना है ये क्रीम इतनी थिक थी बहुत ही थीक क्रीम थी लगी निराता कि यह हमारी स्किन में आफजर्व हो जाएगी लेकिन यह आसानी से मसाज करते करते आफजर्व हो गई इसकी वज़ा से हमारी स्किन इंदम लाइटन अप हो गई थी पहले से जादा इंदम क्लीन लग रही थी और लाइटन अप हो गई है बागी जो एक्स्रा क्रीम हमें बच्छी है वह मैंने रुमाल से साफ कर दिया गिले-रुमाल से या Sergeant कपड़े से साफ कर लेना है कि इसकी फिसु भी यूज कर सकते हैं आहरी कि अब फ्रॉद है मद माख मड़माग समें लगाना है यह अब इसे हमें 15-20 मिनट तक अपने फेस पर लगाए रखना है उसके बाद हमें अपना फेस वाश करना है जब तक यह सूख ना जाए अगर नहीं भी सूख थी तो 20 मिनट के बाद हम अपना फेस वाश कर लेंगे और यह क्रीम भी बहुत ही ठीक थी और इतना लगाने के बाद भी पैकेज में बज़ गया है अच्छे से अब यह फिफ्ट है मॉस्ट्राइजर अब यह मॉस्ट्राइजर क्रीम है इसे भी फेस पर लगाएंगे और जब तक मसाज करेंगे तब तक हमारी यह स्कीन में बीच में बाहरे सा वीडियो में आपके साथ जल्दी शेर करूँगी और इसे पहले मैंने क्लीन अप किया था तो फिल्ल करने अंप डेख देख सकते हैं मेरे यूंटुब चैणल पर के और इसले हम अच्छे तरीके से अब्ज हुख करना है पूरे स्कीन में क्लीन अप का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दाल दूंगी आप चेक कर लेना और ब्लीच का विडियो भी मैं आपके साथ जल्द शेर करूंगी देखे पूरी अपसब हो गई एक क्रीम फेस वाश कर लेंगे अब देख सकते हैं फाइनल ग्लो हमारी स्किन पे कितना अच्छा ग्लो आया है कुछ भी नहीं लगाया प्रोड़क ओनली लिप्स्टिक लगाई है कैसी लगी वीडियो आप कमेंट करकर बताएं वीडियो को ला हमाँ करे कितना अच्छा ग्रोड़क लगाई है करे डादição करे अच्छाएं आप करेंगे लिए भी लागाई है क्वीडियो करे क्यों हमाहे है और रहागा है कितना श्रागएं अग्वावारी आपक।